हे गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपके पास भी कंप्यूटर या लैपटॉप है, कोई से भी विंडो का है और उसमें आपको साउंड को लेके दिक्कत आ रही है कि आपको स्पीकर, कोई हेडफोन या कोई भी चीज़ कनेक्ट कर रहे हो उसमें साउंड नहीं आ रहा है, यानी आवाज़ नहीं आ रही। शायद वो पहले आ रही थी, आपने उसको इंस्टॉल करा है, विंडो इंस्टॉल करी है उसके अंदर, या आपने नया ख़रीदा है, कोई भी दिक्कत हो सकती है, पर आपको मेन दिक्कत यही आ रही है कि साउंड नहीं आ रहा। तो इसमें हमको क्या-क्या चीज़ें फॉलो करनी है, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़, अगर आप कोई भी कंप्यूटर या लैपटॉप असेंबल करते हो, यानी उसमें कोई भी सेटिंग करते हो और आपके कंप्यूटर लैपटॉप में Window 7 या Window 8 है, तो उसमें आपको साउंड ड्राइवर भी इंस्टॉल करना होता है। मोस्टली लोगों के पास Window 7 होती है, तो यहाँ पे क्या होता है कि उनके कंप्यूटर में साउंड ड्राइवर नहीं होता है। तो आप एक काम करिए, अपने मोबाइल में सर्च करिए sound driver for Windows 7। जैसे कि मैं कंप्यूटर में सर्च करके बताता हूँ आपको। आप यहाँ पे सर्च करिए गूगल में जाके sound driver for Windows 7 search कर लीजिए। सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे मिल जाएगी कई सारी वेबसाइट। तो आपको यहाँ पे रियलटेक का जो साउंड ड्राइवर है इसे इंस्टॉल कर लेना है अपने कंप्यूटर में, ये हो जाएगा। ये आपके कंप्यूटर में ये पहले से ही है, ये आपके कंप्यूटर में Window 10 है, तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं है। अब अगली चीज़ ध्यान दीजिए, आपको अपने कंप्यूटर में विंडो बटन प्रेस करना है, कंट्रोल पैनल सर्च करना है। कंट्रोल पैनल सर्च करिए। सर्च करने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पे हार्डवेयर एंड साउंड, इस पे आइए, साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पे प्लेबैक, और आपको सारे स्पीकर या जो भी डिवाइस होंगे आवाज़ आती होगी यहाँ पे आ जाएंगे। तो आपको सबको अनेबल कर देना है। यहाँ पे राइट क्लिक करिए, इस पर अनेबल पे क्लिक करिए, ये डिसेबल का ऑप्शन आ रहा है। देखिए, जैसे कि आप इसे अनेबल करेंगे हम, तो ये हमें इसे अनेबल कर देता हूँ। ऐसे अनेबल कर दीजिए सारी। इस पर राइट क्लिक करना है, आपको मिलेगा यहाँ पे टेस्ट, इस पर क्लिक करें तो यहाँ पे एक साउंड प्ले करके आपको दिखा देगा। देखिए मैं दिखाता हूँ डिसे यहाँ पे टेस्ट पे, तो यानी ये चल रहा है। अब अप्लाई कर दीजिए, ओके कर दीजिए और आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे नीचे की तरफ जो साउंड का आइकन होता है इस पे ध्यान दीजिएगा, ये आपका कम नहीं होना चाहिए, बंद भी नहीं होना चाहिए। तो साउंड सेटिंग पे क्लिक करके आप साउंड सेटिंग में जा सकते हो डायरेक्ट, जहाँ पे आपके कंप्यूटर में साउंड का सेटिंग्स हैं। तो यहाँ पे सारी सेटिंग्स आ रही है, फुल आ रहा है। यहाँ पे अपना स्पीकर सेट कर लीजिएगा और कोई ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। नीचे मेरा माइक्रोफोन आ रहा है, जैसे जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे वैसे ये बढ़ रहा है। इसके अलावा आप स्पीकर वाला आइकन पे नीचे कॉर्नर की तरफ पे राइट क्लिक करें, आपको मिलेगा ट्रबल शूट साउंड प्रॉब्लम।
इस पर क्लिक करो। क्लिक करने के बाद छोटी मोटी प्रॉब्लम जो होगी, मान लीजिए आपने कोई सेटिंग करके छेड़छाड़ कर दी है तो ये ऑटोमेटिक ठीक कर देगा उसको और आपको कंप्यूटर में वो दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। इसके अलावा एक और चीज़ ध्यान दीजिए, अगर आप कंप्यूटर में जो स्पीकर वगैरह लगा रहे हो उसको सही से कनेक्ट करिए। आप किसी यूट्यूब वीडियो को देख सकते हो कि स्पीकर कैसे कनेक्ट करते हैं, होम थिएटर कैसे कनेक्ट करते हैं, आपको सारी जानकारी यूट्यूब पे मिल जाएगी। वीडियो पसंद आई है लाइक करिए, अगर आपका कोई सवाल है कमेंट करिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।